हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और ठंड में आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है worksheet नंबर एक सौ सैंतीस। ये worksheet कक्षा पाँच के लिए है और इसमें हम लोग हिंदी विषय को पढ़ेंगे और हिंदी में भी रचनात्मक लेखन है, मतलब खुद से कुछ लिखना है। हिंदी एक भाषा है और भाषा कभी भी रचनात्मक ही होती है। भाषा में अगर आपको कुछ बोलना है तो खुद से सोचकर ही बोलना है, कुछ लिखना है तो वह भी खुद से सोचकर लिखना है। तो भाषा कभी भी रचनात्मक होती है, भाषा में रचना होती है, चाहे वो कविता की रचना हो, कहानी की रचना हो, पत्र की रचना हो, यात्रा वृत्तांत की रचना हो, कुछ भी हो, यह रचनात्मक ही होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet की शुरुआत होती है, नमस्ते प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। और आइए आज हम नीचे दिए गए चित्रों के अनुसार एक कहानी बनाएं। तो यहाँ आपको एक कहानी बनानी है। आपकी मदद के लिए कहानी की शुरुआत के दो वाक्य दिए गए हैं। इन वाक्यों और चित्रों की मदद से कहानी को पूरा करके अपने कॉपी में लिखिए। और चित्रों के आगे एक खाली बॉक्स नंबर पाँच दिया गया है, इसमें आगे के घटनाक्रम का चित्र बनाइए और उसके बारे में कुछ वाक्य भी लिखिए। और हाँ, कहानी को अपनी पसंद का एक उपयुक्त नाम भी दीजिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ए, कहा गया ये कहानी का नाम लिखना है। यहाँ पर इस जगह पर कोई भी कहानी लिखने से पहले उसका नाम लिखना जरूरी होता है। तो हम यहाँ पर कहानी का नाम लिखेंगे और उसके बाद कहानी की दो लाइनें यहाँ पर दी गई हैं कि आज सुबह मम्मी ने सबको बताया कि सारे घर के लोग मिलकर आलू के पापड़ बनाएंगे। कोई आलू धोने में लग गया तो कोई कुकर में पानी डालने में। और इस तरह से यहाँ तस्वीर भी दी जा रही है। देखिए यहाँ पहली तस्वीर है, यहाँ तस्वीर का ना, नंबर भी दिया गया, नंबरिंग भी किया गया। यहाँ पहली तस्वीर है और इस पहली तस्वीर में सारे लोग आलू लेकर आलू धोने बैठे हैं, कुछ लोग आलू छील भी रहे हैं। तो इस तरह से। और दूसरी तस्वीर में आलू के जो उबलने के बाद होता है तो उसके जो पेड़े बनते हैं, लोई बनती है गोल गोल, तो वो बनाई जा रही है, जो कि ये मम्मी और दीदी के द्वारा मिलकर ये काम किया जा रहा है। और तीसरी जो तस्वीर है, इसमें आलू के पापड़ बेले जा रहे हैं। देखिए, ये लड़का आलू का पापड़ बेल रहा है, ये भी आलू के पापड़ बेल रही है और यहाँ इसको लोग सुखा रहे हैं। आलू का पापड़ बेलने के बाद उसको सुखाने की भी आवश्यकता पड़ती है। और फिर पांचवा नंबर है जो आपके लिए छोड़ दिया गया है, आपको यहाँ चित्र बनाना है। मान लीजिए आलू का पापड़ सूख गया तो आप इसके पैकिंग का चित्र बना सकते हैं या फिर इसको बाज़ार में भेजने का चित्र बना सकते हैं। आप अपने से रचना करके इसमें कोई भी चित्र हल्का फुल्का बना लेंगे और उसमें आप या तो उसके पैकिंग का चित्र बना लीजिए या फिर आलू के पापड़ के बनाने का, कढ़ाई में छानने का चित्र बना लीजिए या फिर उसको बाज़ार में भेजने का भी चित्र बना सकते हैं। तो इसी के आधार पर हमें एक कहानी लिखनी है। तो कहानी मैं आपको लिख कर बताऊंगा, लेकिन उसके पहले अभिभावकों के लिए संदेश है कि बच्चों को समझाएं कि मिलकर काम करने से काम जल्दी और आसानी से पूरा हो जाता है। और कोविड नाइन्टीन के दौरान अपेक्षित व्यवहार है कि अपने हाथों को साबुन और पानी से नियमित रूप से धोएं। तो चलिए अब कहानी पर आते हैं। कहानी हमें कैसे लिखनी है उसकी बात मैं बता दूं, और बहुत ही आसान सी कहानी मैंने आपके लिखी लिए लिखी है, आप भी उसे लिख सकते हो। यहाँ एक कहानी है आलू का पापड़, इसका नाम ही मैंने दे दिया है आलू का पापड़। और चलिए इसको पढ़ते हैं। आज मम्मी ने कहा, चलो सब मिलकर आलू का पापड़ बनाते हैं। क्या बनाते हैं? आलू का पापड़ बनाते हैं। आप पूर्ण विराम छूट गया है, मैं वहाँ वहाँ लगा दूंगा। सारे लोग पापड़ बनाने में लग गए। कोई आलू धोने बैठ गया, कोई कुकर में पानी डालने लगा। सबने मिलकर बहुत तन्मयता से काम किया। आलू उबालने के लिए उबालने के बाद मम्मी ने पापड़ बेलना शुरू किया। बच्चे उसे ले जाकर धूप में सुखाने लगे। पूरे दिन सूखने के बाद आलू के पापड़ को इकट्ठा किया गया। उसके बाद मम्मी ने सबको एक जगह बुलाकर पापड़ पैक करवाया और फिर उसे बाजार में बेचने के लिए भेज दिया। इस तरह से उनके पास प्रतिदिन पैसे आने लगे, घर की हालत भी सुधर गई और सब लोगों के, यहाँ लोगों होगा, सब लोगों के मिलकर काम करने से सारे काम आसानी से हो जाते थे। यहाँ भी पूर्ण विराम होगा। मिलकर काम करने से कोई भी काम आसान हो जाता है। तो इस तरह से हमने बहुत ही आसान सा एक कहानी लिख लिया और ये कहानी आप भी लिख सकते हो। बहुत आसान तरीका है और यही आपकी रचनात्मकता है। इसी में आपको दिखानी है कि आपने कहानी कैसी लिखी है, ठीक ना। तो इसके साथ ही बच्चों आपकी ये worksheet कंप्लीट होती है और मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.